इसमें भी लटकों को management का πैसा नहीं मिलता है ठीक है आप लोगों को descamus का पैसा नहीं मिलेगा सिर्फ और सिर्फ लड़कियों को लुटा है तो आज के इस वीडियो के dollar टेंटल साम लोग आप आज के इस वीडियों में हम क्या बात करने वाले हैं कि जो बच्चे इस्पेसल एक्जाम मतलब विशेज परिक्षा जो होने वाला है मैट्रिक का या इंटरमीडियेट का उसमें जो बच्चे का मार्स अच्छा आएगा उनको स्कॉलर्शिप का पैसा मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा और दूसरी बात जो बच्चे टॉप कर जाएं तो वह मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा इस बार 2024 में आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं बट उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि प्लीजु को लाइक किजिएगा और अपने दोस्तों में सब किजागा ताकि उनको भी पत एक्जाम होगा था तो उसमें भी टॉप पर आये थे और उनका भी वेरिफिकेशन करना पर रहा था ठीक है टॉपर को कुछ जो है रासी दिया गया था टॉपर जो टॉप किये थे लेकिन लैप्टॉप बगरा नहीं दिया गया था सिर्फ पैसे दिये गया थे बाकि स्कॉ स्कॉलर्शिप का पैसा स्टुडेंट को मिलेगा जिहां न्यू एजुकेशन पॉलिसी में एड कर दिया गया है कि जो भी बच्चे स्पेसिल एक्जाम से पास करते हैं 60% प्लस मार्क से उसका अलग स्कॉलर्शिप का स्कीम है 50% से अलग है तो उसका अलग है 75% से उपर है तो उसका अलग है तो उसका अलग है जो बच्चे टॉप करेंगे तो उनको टॉपर वेरिफिकेशन के लिए बोड़ ऑफिस पटना बलाया जाए जाएगा और फिर वहां जो है उनको जो उनका राशी होगा जो भी उन देना होगा वो दिया जाएगा प्लस लाइप टॉप जो भी जो उपहार गिफ्ट दिया जाता है भी हार बोड के और से चेर्मैन देते हैं टॉपर को वो दिया जाएगा 2024 के कैंडिडेट को जो स्पेसल एक्जाम देंगे वह तो हो गया टॉपर वाला और यहां पर दुसरा हो गया स्कॉलर्शिप बाला स्कॉलर्शिप देखि वह सभी दूर हो गया होगा अदर्वाइस को भी कन्फिजन डाउट कोई जिस है आप रिचे कमेंट कर दिजेगा उस पर वीडियो बना देंगे तो बस दोस्तों आज के इस वीडियो में तना ही मिलते हैं आप से भी से नेक्स्ट वीडियो में